प्रोफेज फ़र्स्ट स्टेज के बाद <clears throat> अर्धसूत्री विभाजन की दूसरी अवस्था जो आती है वो मेटाफेज फ़र्स्ट स्टेज शुरू होती है। मेटाफेज फ़र्स्ट स्टेज के अंदर स्पाइंडल अपरेटस प्रदर्शित होने लगते हैं, ये इक्वेटर की ओर व्यवस्थित होने लगते हैं और यहाँ पर सेंट्रोमियर जो होता है उसमें विशेष प्रकार के परिवर्तन होते हैं। सेंट्रोमियर जो की आर्म्स जो होती हैं वो मिडिल मध्य पटलिका की ओर होती है, जबकि जो सेंट्रोमियर होता है वो पोल की ओर प्रदर्शित होता है। सेंट्रोमियर का जो संबंध होता है वो टैक्टाइल फाइबर्स जो कि स्पेंडल अपरेटस से ओरिजिनेट होते हैं के द्वारा हो जाता है। यहाँ पर डायग्राम के अंदर दोनों ही तरह के शो किए गए हैं। एक क्रोमोसोम के अंदर चार क्रोमेटिड है, दूसरे क्रोमोसोम के अंदर चार क्रोमेटिड है। मिडिल प्लेट पर ये अरेंज है। इनके पोल जो है इनको सेंट्रोमियर पार्ट पोल की ओर है और इनका आर्म्स जो है वो मिडिल प्लेट की ओर डायग्राम के अंदर हमें दिखाई देता है। ऐसा होमोलोगस क्रोमोसोम के कारण यहाँ पर सेपरेट होने के कारण ऐसा होता है। अगली अवस्था जो आती है वो एनाफेज फ़र्स्ट। इस एनाफेज अवस्था के अंदर सेंट्रोमियर दो भागों के अंदर डिवाइड हो जाता है और दोनों सेंट्रोमियर के जो संबंध होता है वो स्पेंडल अपरेटस या टेंटिकल से फाइबर से कनेक्टेड हो जाता है। मेन कैरेक्टर जो इसके अंदर शो होते हैं वो है होमोलोगस क्रोमोसोम का सेंट्रोमियर सेपरेट होकर अलग होना और ये दोनों ही क्रोमेटिड एक दूसरे से अपोजिट पोल की ओर जाने लगते हैं और यहाँ पर जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो हैप्लोइड्स क्रोमोसोम अपोजिट पोल पर मूवमेंट करने लगते हैं। नेक्स्ट स्टेज जो आती है वो टीलोफेज फ़र्स्ट अवस्था कहलाती है। जैसा कि डायग्राम में शो है, यहाँ पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होने लगती है, साइटोप्लाज्म पाया जाता है, न्यूक्लियोसोलस प्रेजेंट हो जाती है। इसमें पाई जाने वाले जो मेन कैरेक्टर्स है वो इस प्रकार है। क्रोमोसोम नेटवर्क लॉन्ग हो जाती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस पुनः अपीयर हो जाते हैं। यहाँ पर इस कंडीशन के अंदर दो न्यूक्लियस हमें दिखाई देने लगते हैं और दोनों ही हैप्लोइड्स होते हैं। यहाँ पर दो कंडीशंस होती हैं, कुछ कोशिकाओं के अंदर साइटोप्लाज्म का डिवीज़न हो जाता है और कुछ कोशिकाओं में साइटोप्लाज्म का डिवीज़न नहीं हो जाता, नहीं होता। और इस ये अवस्था के अंदर सेल जो है वो सेकेंड डिवीज़न के अंदर एंटर हो जाती है, जिसे हम समसूत्री डिवीज़न या होमोटाइपिक डिवीज़न कहते हैं। प्रोफेज सेकेंड अवस्था, इस प्रोफेज सेकेंड अवस्था के अंदर जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो है न्यूक्लियस मेम्ब्रेन डिसअपियर, अदृश्य हो जाती है और यहाँ पर जो एक क्रोमोसोम होते हैं वो दो क्रोमेटिड के अंदर हमें दिखाई देने लगते हैं। स्पाइंडल अपरेटस पहले वाले से 90 डिग्री के कोण पर यहाँ पर हमें दिखाई देता है। मेटाफेज अवस्था, मेटाफेज सेकंड, जिसके अंदर क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो सेंट्रोमियर के स्थान पर स्पेंडल ट्रैक्टिल फाइबर से जुड़ जाता है और ये मेटा यानी इक्वेटर मध्य पट्टिका पर व्यवस्थित हो जाते हैं। इसमें इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर्स है कि दोनों क्रोमेटिड के बीच में यहाँ पर प्रतिकर्षण होने लगता है, जिससे क्रोमेटिन दोनों एक दूसरे को एक प्रतिकर्षित करते हैं और सेंट्रोमियर का यहाँ पर डिवीज़न हो जाता है। डायग्राम में जैसा शो है, सेंट्रोमियर डिवाइड होता है और दोनों क्रोमे एक सिंगल क्रोमोसोम के दोनों क्रोमेटिड एक दूसरे से सेपरेट होने लगते हैं इक्वेटर पर। नेक्स्ट अवस्था जो आती है वो एनाफेज सेकंड है। एनाफेज सेकंड अवस्था के अंदर आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगता है जो सेंट्रोमियर पाल होता है वो पोल की ओर जाता है और जो आर्म्स है वो इक्वेटर की ओर है और क्रोमोसोम्स पोल की ओर जाने लगते हैं और बीच में मध्य पटलिका का निर्माण होने लग जाता है, मिडिल प्लेट का फॉर्मेशन होने लग जाता है और यहाँ पर साइटोप्लाज्म जो है वो इक्वल हाफ में अंदर डिवाइड होना शुरू कर देता है। इसके अंदर जो मुख्य परिवर्तन जो होते हैं वो है जो क्रोमेटिड है वो विपरीत पोल पर जाने लगते हैं। अगली अवस्था है टीलोफेज सेकंड, जिसके अंदर चार एन हैप्लोइड सेल का फॉर्मेशन हो जाता है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस फिर से दिखाई देने लगते हैं। दोनों पोल्स पर है जो डॉटर क्रोमेटिड पतले होकर नेट का फॉर्मेशन कर लेते हैं।
इस प्रकार इस स्टेज के अंदर फोर एन स्टेज न्यूक्लियस हमें दिखाई देते हैं। अंतिम अवस्था के अंदर यहाँ पर जो कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस की अवस्था होती है, यहाँ पर साइटोकाइनेसिस में चारों कोशिकाओं में समान मात्रा में जीव द्रव्य विभाजित हो जाता है। सिग्निफिकेंस ऑफ meiosis समसूत्री विभाजन, सॉरी अर्धसूत्री विभाजन का महत्व है। ये क्रोमोसोम्स की नंबर को फिक्स करने में मदद करते हैं और ये सेक्सुअल सेल्स के अंदर न्यूक्लियस को हैप्लोइड्स करने में या गैमेट्स के फॉर्मेशन में मदद करते हैं। इसके अलावा ये जेनेटिकल वेरिएशंस क्याज्मेटा और सिनेप्टिकल के द्वारा इसमें जेनेटिकल वेराइटीज़ आने से जो नई वेराइटीज़ उत्पन्न होने की चांसेस रहते हैं, उत्पन्न होते हैं इसी के द्वारा। नेक्स्ट हमारा अगला topic structure and molecular organisation हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर प्रेजेंट करेंगे।